हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका पीक आईक्यू स्टडी चैनल पे। और दोस्तों, इस सेशन में हम आज के भारत के जितने भी पर्वत श्रृंखलाएं हैं, जितने भी पर्वत हैं, उन सब के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। और दोस्तों, वीडियो ख़त्म होने से पहले मैं आपको बता रहा हूं कि जितने भी आपकी एग्जाम में पर्वत से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं वो सारे के सारे मैं यहाँ पे करवाने वाला हूँ। और जो भी आपकी एग्ज़ाम हो चुकी है उनमें पर्वत से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वह इस सेट में आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है कि भारत की उत्तरी सीमा पर स्थित पर्वत कौन सा है दोस्तों। काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और देखिएगा इस क्वेश्चन का जो उत्तर आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, तो वो आपका हिमालय हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, लेकिन मैं कुछ हिमालय के बारे में ज़रूरी चीज़ें आपको बता देता हूं क्योंकि एग्जाम में पूछी जाती है। आपको बताना चाहूँगा कि हिमालय श्रेणी में दोस्तों पीर पंजाल, धौलाधर, मंसूरी, नागटिब्बा, ओके, और महाभारत की जो भी श्रेणियां हैं वो आदि इंक्लूड है। ठीक है, तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन के सामने है दोस्तों। आई होप आपको प्रदर्शित हो रहा होगा कि हिमालय पर्वत किस प्रकार, मतलब हिमालय पर्वत एक प्रकार है, मतलब कैसा पर्वत है हिमालय पर्वत, ये आपको पूछा गया है। तो देखिएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका वलित पर्वत हो जाएगा। ओके, हिमालय पर्वत एक प्रकार का वलित पर्वत है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों आप सभी प्यारे साथियों को बताना है। यहाँ पे पूछा गया कि भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा गॉडविन ऑस्टिन। ओके, जो आपकी गॉडविन ऑस्टिन है दोस्तों वो भारत की सबसे ऊंची चोटी है। और दोस्तों इसको केटू नाम से भी जाना जाता है और इसकी जो ऊंचाई है वो 6112 मीटर है दोस्तों। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। आठ हज़ार छह सौ ग्यारह, सॉरी, गॉडविन ऑस्टिन की जो ऊंचाई है वो 8611 मीटर है। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि काराकोरम की सर्वोच्च चोटी है ये। ठीक है, और इसके अलावा दोस्तों अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने आपको प्रदर्शित हो रहा होगा दोस्तों कि भारत में हिमालय की सर्वोच्च चोटी कौन सी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा, कंचनजंगा। कंचनजंगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके सामने, ये क्वेश्चन काफ़ी प्यारा था और उम्मीद करूंगा कि आपके एग्जाम में जब भी आएगा तो आप गलत नहीं करने वाले।
ठीक है, तो अगला सवाल आपके सामने, एक मिनट, हम्म, अब आपको बताना है मेरे साथियों, यहाँ पे पूछा गया कि भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? ये क्वेश्चन कई बार आपकी एग्जाम में आपने फेस किया होगा दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? देखिएगा, सह्याद्री भी नहीं होगा, अरावली भी नहीं होगा दोस्तों, सतपुड़ा भी नहीं होगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका हिमालय पर्वत हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला सवाल काफी अच्छा सवाल है, देखिएगा यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है दोस्तों? ठीक है, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, यहाँ पे बहुत प्यारे साथी गलत कर देते हैं, लेकिन आपको नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर पूछा है, जो कि आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? कंचनजंगा। कंचनजंगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। दोस्तों अगला सवाल आपके सामने काफी प्यारा सवाल है, आप सभी को पूछा गया है यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला चोटी असम राज्य में लोकेटेड है? तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका नामचा बारवे। ओके, नामचा बारवे जो पर्वत श्रेणी है वो दोस्तों कौन से राज्य में है? तो वो आपके असम राज्य में हो जाएगी। ओके दोस्तों, अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला सवाल काफी प्यारा है और दोस्तों ये आपका एक टेस्ट सीरीज में आपको करवा रहा हूं, इससे आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है कि हिमालय की उत्पत्ति की भूसंधि से हुई है दोस्तों। तो मेरे साथियों ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो आपका टेथीज हो जाएगा। टेथीज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो भूवैज्ञानिक है उनके अनुसार जहां आज हिमालय पहाड़ है, ओके, वहां टेथिस नामक उथला समुद्र था दोस्तों। बस ये माना जाता है, आपको इतना याद रखना है, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा। तो दोस्तों अगला सवाल आपके सामने है, आप सभी प्यारे साथियों को बताना है। यहाँ पे बोला गया है दोस्तों कि हिमालय का जो पाद प्रदेश है, ओके, जो फुट हिल्स रीजन्स है दोस्तों, निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, काफी प्यारा सवाल है, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? शिवालिक। ओके ओके, तो हिमालय का जो फुट हिल रीजन है दोस्तों उसको हम शिवालिक नाम से जानते हैं। इतना आपको याद रखना है दोस्तों, पूछा जाता है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि नंदा देवी, एक मिनट, नंदा देवी जो स्थित है दोस्तों वो कहाँ पे स्थित है? मेरे साथियों काफी प्यारा सवाल है। तो आपने नाम सुना होगा उत्तराखंड का। ओके, फूलों की घाटी कहाँ पे है? उत्तराखंड में है दोस्तों, जहां के तीरथ सिंह रावत कौन है दोस्तों? सीएम है, अभी ताजा ताजा बने हैं। ओके, तो दोस्तों अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं।
तो दोस्तों आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि जो बद्रीनाथ है दोस्तों वो कहाँ पे लोकेटेड है। तो मेरे साथियों काफी महत्वपूर्ण सवाल है और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका कुमाऊं हिमालय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुमाऊं हिमालय आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अब इससे भी महत्वपूर्ण सवाल आपके सामने यह है दोस्तों, आपको बताना है यहाँ पे सूची एक और सूची दो को मिलाना होगा। ओके, सूची एक को सूची दो से मिलाना होगा। I hope आपको पूरे पूरे ऑप्शन दिख रहे होंगे दोस्तों। तो यहाँ पे क्या है, पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, ठीक है, इसके अलावा नेपाल हिमालय, असम हिमालय। तो वो कहाँ पे कहाँ पे लोकेटेड है दोस्तों, ये आप सभी प्यारे साथियों को बताना है। तो मैं आपको पहले ही यहाँ पे बता देता हूँ कि जो आपका पंजाब हिमालय है, कौन सा दोस्तों? पंजाब हिमालय, वो कहाँ पे है दोस्तों? तो आपको याद रखना है सिंधु तथा सतलुज के मध्य है, सिंधु तथा सतलज के मध्य है। तो दोस्तों यहाँ पे एम ए तीन है, एम ए तीन है, लेकिन इनमें नहीं है, ये दो ऑप्शन तो कट गए, तो मैं इनको पहले ही काट देता हूं। इसके अलावा दोस्तों बी की मैं बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे बी कौन सा है? कुमाऊं हिमालय। अभी अभी मैंने बताया था किसके बारे में, कुमाऊं हिमालय के बारे में। तो दोस्तों कुमाऊं हिमालय कहाँ पे लोकेटेड है? तो मैंने आपको बताया था सतलज एवं काली सिंध के मध्य। तो मेरे साथियों आपको याद रखना है कि बी के साथ फर्स्ट फॉलो कर रहा है तो ऑप्शन ए है वो, यानी कि ऑप्शन बी भी कट जाएगा दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने एग्जाम में टपकने वाला सवाल आने वाला है और उम्मीद करूँगा कि आप सभी अच्छा करके आएँगे। तो दोस्तों सवाल यह है कि हिमालय में हिमरेखा यानी कि जो स्लो लाइन है वो किसके बीच में होती है? तो मेरे साथियों काफी महत्वपूर्ण सवाल है, मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, है ना। ये क्वेश्चन मतलब बहुत बार आपकी एग्जाम में टपका है दोस्तों कि हिमालय में हिमरेखा निम्न के बीच होती है। तो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि ये जो है दोस्तों 4500 से 6000 मीटर पश्चिम में है दोस्तों। ओके, अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे सभी प्यारे साथी जानेंगे इसके बारे में। यहाँ पे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वत सर्वोच्च चोटी है दोस्तों। तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का आंसर गोडिन आस्टियन हो जाएगा और जो पहला है वो आपका माउंट एवरेस्ट है, ये आपको काफी अच्छे से याद होगा। अगला सवाल आपके सामने 100% एग्जाम में टपकने वाला सवाल है दोस्तों, देखिएगा, एक मिनट विजिबल नहीं हो रहा। हाँ, अब आपको बताना है कि काराकोरम पर्वत श्रेणी का जो पूर्व नाम है मेरे साथियों वो क्या है। तो देखिएगा मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको बता देता हूं आपका जो राइट आंसर है दोस्तों कृष्णागिरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? काराकोरम जो पर्वत श्रेणी है उसका जो पूर्व नाम है दोस्तों वो आपका क्या हो जाएगा? कृष्णगिरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मेरे साथियों समझ में आया होगा आपको। अगला सवाल आपके सामने कि हिमालय श्रेणी क्षेत्र में मिलने वाली संकीर्ण तथा अनुदैर्ध्य घाटियों को किस नाम से जाना जाता है? तो मेरे साथियों ये क्वेश्चन तो काफी प्यारा है। ओके, तो देखिएगा इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका दून हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दून आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने मेरे साथियों, आप सभी प्यारे साथियों को बताना है, कमेंट सेक्शन में आप जवाब दे सकते हो कि लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? अब दोस्तों जम्मू कश्मीर के बारे में तो आप जानते ही हो, वो आपके मर्ग मर्ग कहलाते हैं दोस्तों, इतना आपको याद रख लेना है। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों कि लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे घास के मैदानों को उत्तराखंड में क्या कहा जाता है दोस्तों? तो दोस्तों देखिएगा अभी अभी मैंने बताया था, देखिएगा पहले वाला तो कहां पे था, ये तो मैंने बताया था कि लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले हैं ना आपके छोटे छोटे घास के मैदानों को जम्मू कश्मीर में, लेकिन बात आई है किसकी दोस्तों? उत्तराखंड की। ओके, तो दोस्तों इसमें क्या जाएगा आपका पयार। ओके, पयार और बुग्याल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। अगला सवाल आपके सामने एग्जाम में टपकने वाला सवाल है दोस्तों कि सतलज एवं काली सिंध के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है मेरे साथियों? तो देखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बता देता हूं पहले ही, क्योंकि इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था, कुमाऊं हिमालय। ओके, कुमाऊं हिमालय आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला सवाल आपके सामने दोस्तों देखिएगा, इसके बारे में मैंने पहले भी आपको बताया था और यदि आप चाहते हो और बताऊं तो मैं आपको बता ही देता हूं, क्योंकि 100% एग्जाम में टपकता है। तो दोस्तों पंजाब हिमालय के बारे में मैंने क्या बताया था? पंजाब हिमालय के बारे में मैंने बताया था सिंधु और सतलुज के मध्य। दोस्तों किसके? सिंधु और सतलुज के मध्य दोस्तों पंजाब हिमालय। अब आप पूछोगे सर हमें तो नेपाल हिमालय बताओ, तो मेरे प्यारे साथियों मैंने नेपाल हिमालय के बारे में क्या बताया था? तो आप बोलोगे सर नेपाल हिमालय के बारे में आपने बताया था काली व तीस्ता के मध्य। कौन सा? काली और तीस्ता के मध्य दोस्तों आपका नेपाल हिमालय आ जाएगा। मैं बात करूं दोस्तों असम हिमालय की, किसकी दोस्तों? असम हिमालय की मैं बात करूं तो दोस्तों वो कहां पे है? तो मेरे साथियों तीस्ता और दिहांग, तीस्ता और दिहांग आपको याद रखना है, एग्जाम में टपकते हैं क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, अगला सवाल आपके सामने दोस्तों आप सभी प्यारे साथियों को बताना है और उम्मीद करूंगा कि आप सभी अच्छे से बताने वाले हो। ठीक है, एक मिनट, विजिबल नहीं हो रहा।
हाँ, विजिबल हो रहा है सवाल। दोस्तों क्वेश्चन ये है कि काली एवं तीस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग लोकेटेड है? दोस्तों मैंने अभी अभी आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताया था नेपाल। ओके, नेपाल मैंने आपको बताया था, लेकिन एक बार मैं आपको और रिवाइज करवाना चाहूंगा दोस्तों। ओके, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन टपकते हैं, बता दूं दोस्तों। तो चलिए एक बार आप लाइक वाला बटन दबा दीजिएगा। मैं आपको बताना चाहूंगा पहले तो पंजाब हिमालय के बारे में अभी अभी मैंने बताया भी था कि जो आपका पंजाब हिमालय है मेरे साथियों, वो कहाँ पे कहाँ पे है मेरे साथियों, आपको याद रखना है सिंधु तथा सतलुज। दोस्तों नेपाल के बारे में तो इसमें दिया गया है काली एवं तीस्ता। दोस्तों मैं बात करूं असम की, मैं बात करूं दोस्तों किसकी, असम हिमालय की, तो दोस्तों वो कहां पे लोकेटेड है? तो मेरे साथियों याद रखना है तीस्ता और दिहांग। ओके, मैं बात करूं दोस्तों कुमाऊं हिमालय की, तो मेरे साथियों आपको याद रखना है कि जो कुमाऊं हिमालय है वो कहां पे लोकेटेड है, मैंने अभी भी बताया था सतलज एवं काली के मध्य। दोस्तों याद हो गया? तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, काफी अच्छे क्वेश्चन है ये। तो दोस्तों अगला सवाल हंड्रेड परसेंट एग्जाम में टपकने वाला सवाल आया है। यहाँ पे पूछा है कि किस हिमालय चोटी को सागर माता कहते हैं? तो मेरे साथियों माउंट एवरेस्ट आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और अगला सवाल इससे भी बेहतरीन होने वाला है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी ने बताया। यहाँ पे क्वेश्चन है कि एडमंड हिलेरी, ओके एक मिनट विजिबल नहीं हो रहा होगा दोस्तों, हाँ एडमंड हिलेरी तथा दोस्तों क्या है तेनजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय प्राप्त करी थी? दोस्तों ये क्वेश्चन जरूर टपकेगा, चाहे और टपको या ना टपको। तो देखेगा इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है 1953, 1953 आपको याद रखना है दोस्तों। उस टाइम पे हमारे जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री के पोस्ट पे थे। अच्छा तो दोस्तों अगला सवाल आपके सामने आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि जो नंदा देवी चोटी है दोस्तों वो कहाँ पे है? दोस्तों मैंने अभी अभी बताया था, क्या बताया था? तो आप बोलोगे कुमाऊं हिमालय का भाग है मेरे साथियों। बहुत ही बेहतरीन। अगला सवाल आपके सामने मेरे साथियों, आप सभी प्यारे साथियों को बताना होगा। यहाँ पे पूछा तो यह गया है कि दोस्तों हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ पे लोकेटेड है? मेरे साथियों बहुत ही प्यारा सवाल है और उम्मीद करूंगा दोस्तों कि आप सभी आसानी से बताएंगे यहाँ पे म्यांमार। दोस्तों क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? म्यांमार। ओके, और म्यांमार के साथ कितनी सीमा लगी हुई है अपने देश के देश के साथ दोस्तों, तो वो आपको याद रखना है दोस्तों सोलह किलोमीटर की। अच्छा तो दोस्तों अगला सवाल इससे भी बेहतरीन होने वाला है और उम्मीद करूँगा कि आप इसके चार चाँद और लगा देंगे। अच्छा तो मेरे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिएगा कि जम्मू कश्मीर में स्थित निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों का पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम क्या होगा? तो दोस्तों ये तो मतलब बहुत ही प्यारा सवाल आपके सामने है और मेरे साथियों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी पूरा पूरा प्रयास करेंगे इसे करने की। तो मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, पहले तो आपका कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे काराकोरम श्रेणी, ओके काराकोरम श्रेणी दोस्तों पूर्व में है। इसके अलावा मैं बात करूं तो फिर आ जाएगा आपका लद्दाख, लद्दाख की मैं बात करूं तो फिर आ जाएगा आपका जास्कर, यानी कि तीन चार एक दोस्तों कौन से वाले में है, तो ये है ऑप्शन सी में। तो मतलब आप पहली बार पढ़ के ही इसका अच्छा आंसर कर सकते हैं। तो मेरे साथियों अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। काफी प्यारा सवाल है ये, आप सभी प्यारे साथियों को बताना होगा यहाँ पे कि दोस्तों भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है। तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का तो छोटा बच्चा भी अच्छे से आंसर कर सकता है। भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी केटू गोडिन ऑस्टिन भी आप बोल सकते हैं, जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है मेरे साथियों, ठीक है। और ये काराकोरम की सर्वोच्च ऊंची चोटी है, ये मैं आपको फ्री में बता रहा हूं मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने आप सभी प्यारे साथियों को बताना होगा कि जो आपकी कुल्लू घाटी है दोस्तों निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है। दोस्तों आप सोचते हैं कि मैं भी कुल्लू जाके आऊंगा एक बार तो, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, धौलाधार और आपका पीर पंजाल आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों एग्जाम में हंड्रेड परसेंट टपकने वाला सवाल है, लिख लीजिएगा दोस्तों कि उत्तराखंड का जो सबसे ऊंचा पर्वत है दोस्तों वो आपका कौन सा है। तो मेरे साथियों ये काफी ज्यादा फेमस है, जिसका नाम है दोस्तों नंदा देवी। कौन सा है? नंदा देवी पर्वत आपको याद रखना है दोस्तों, पूछा जाता है, टपकता है दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने कि शिवालिक श्रेणी का जो निर्माण हुआ है दोस्तों वो किससे हुआ है। ये काफी टेक्निकल सवाल है मेरे साथियों, और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों वो क्या हो जाएगा आपका सेनोजोइक। सेनोजोइक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेरे साथियों इससे भी बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने आप सभी को बताना है कि हिमालय का जो दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में है? तो मेरे साथियों, और टपको या ना टपको, लेकिन इस क्वेश्चन को आप लिख लीजिएगा, जरूर टपकेगा। ओके, क्या हो जाएगा? सिक्किम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने, यहाँ पे बहुत ही प्यारा सवाल आपके सामने आया है मेरे साथियों। आपको बताना होगा कि निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो मेरे साथियों वो आपकी अरावली पर्वत श्रेणी हो जाएगी। और दोस्तों अरावली के बारे में मैं आपको बहुत अच्छे से बता देता हूं दोस्तों कि अरावली की जो पहाड़ियां है वो राजस्थान राज्य में है और यह सबसे पुरानी चट्टानों से बनी है। ओके, और इस पर्वत की यानी कि इस पहाड़ी की जो सबसे ऊंची चोटी है वो भी पूछ सकता है दोस्तों, गुरु शिखर है जिसकी ऊंचाई 1722 मीटर है। और आपको तो पता ही है कि अरावली के पश्चिम ओर से माही एवं लूनी नदी निकलती है दोस्तों, और लूनी नदी कच्छ के रण में जाकर विलीन हो जाती है और अरावली के पूर्व की ओर बनास नदी भी निकलती है मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने, इस क्वेश्चन का सभी ने बहुत ही अच्छे से रिप्लाई किया है। अब आपको बताना होगा मेरे साथियों, बहुत ही बेहतरीन सवाल आपके सामने है। ओके, पूछा गया कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक राज्य में फैली हुई है? तो मेरे साथियों बहुत ही बेहतरीन सवाल है आपके सामने, ठीक है। तो चलिए बता दीजिएगा क्या होगा राइट आंसर। तो देखिएगा यहाँ पे आप बोलोगे अजंता की पहाड़ियां, कौन सी हो जाएगी दोस्तों? अजंता की पहाड़ियां आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने 100% एग्जाम में टपकने वाला सवाल है कि भारत की सबसे प्राचीन वर्णित पर्वतमाला कौन सी है मेरे साथियों? बहुत ही बेहतरीन सवाल है आपके सामने। और देखेगा इस क्वेश्चन का मैं आपको आंसर बताऊं तो अभी अभी मैंने आंसर किया था, अरावली पर्वतमाला आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने कि अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? बहुत ही प्यारा सवाल है और मैंने इसकी ऊंचाई भी बताई थी दोस्तों 1722 मीटर, जिसका नाम है दोस्तों गुरु शिखर। ओके, अगला सवाल आपके सामने दोस्तों कि पश्चिमी घाट, कौन सा घाट दोस्तों? पश्चिमी घाट क्या है? बहुत प्यारे साथी आंसर करने से अटक जाते हैं इस क्वेश्चन में, लेकिन मैं आपको बता देता हूं दोस्तों कि यह एक भ्रंश कगार है। क्या है? यह एक भ्रंश कगार है दोस्तों, याद रखना है। पश्चिमी घाट पूछा जाता है।
अगला सवाल दोस्तों, आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, मैं देखेगा वो आपको बताऊंगा कि आप कहां पे कंफ्यूज हो रहे हो, क्योंकि मैंने अभी अभी बताया था कि पंजाब हिमालय का विस्तार सिंधु एवं सतलज नदियों के मध्य है। मैंने बताया था कुमाऊं हिमालय का जो विस्तार है दोस्तों वो सतलुज एवं काली सिंध नदियों के मध्य है। मैंने बताया था नेपाल हिमालय का विस्तार जो कि काली एवं तीस्ता नदियों के मध्य है। और मैंने बताया था कि असम हिमालय का जो विस्तार है वो तीस्ता एवं दिहांग नदियों के मध्य है। ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखी है। इसके अलावा अब आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है दोस्तों। यहाँ पे पूछा गया है कि भाई निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। मेरे साथियों काफी प्यारा सवाल है और मैं आपको बता देता हूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका कौन सा घाट हो जाएगा, पश्चिमी घाट आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे शेर एंड सैंडियो। अगला सवाल आपके सामने आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है। मेरे साथियों बहुत ही प्यारा सवाल है ये और उम्मीद करूंगा दोस्तों आप सभी बताएंगे अनाईमुड़ी। दोस्तों कौन सी पर्वत श्रेणी हो जाएगी, अनाईमुड़ी आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, याद रखना है। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों आप सभी को बताना है कि पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट की जो पर्वत श्रेणियां है वो सम्मिलित स्थान कौन सा है। काफी प्यारा सवाल है, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर आप, आपका नीलगिरी की पहाड़ियां हो जाएगा। दोस्तों अगला सवाल काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में टपक सकता है, लिख लेना मेरे साथियों। क्वेश्चन यह है कि भाई भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियां निम्नलिखित में से कौन सी है। तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका कोर्डेमम की पहाड़ियां कौन सी हो जाएगी, दक्षिणी भाग में स्थित कोर्डेमम की पहाड़ियां आपका राइट आंसर हो जाएगा। मेरे साथियों इससे भी बेहतरीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में ये पूछा जा सकता है, लिख लेना मेरे साथियों कि पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का जो सर्वोच्च शिखर है मेरे साथियों वो कौन सा है। तो मैं आपको बता देता हूं वो आपका महेंद्रगिरी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा दोस्तों, महेंद्रगिरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों अब तक हमने 40 क्वेश्चन कर लिए और मैं आपको 20 क्वेश्चन या 40 से क्वेश्चन और करा देता हूं क्योंकि काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है ये सेट आपके लिए। दोस्तों पूरा जरूर देखना, आपका पर्वत से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होने वाला। और दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करना दोस्तों, शर्माना नहीं। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो दोस्तों सवाल यह है कि कार्डेमम पहाड़ी कहाँ अवस्थित है? तो काफी प्यारा सवाल है ये भी। तो मेरे साथियों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका केरल हो जाएगा दोस्तों, जहां के सीएम आपके पिनरई विजयन है, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर है। इतना आपको याद रख लेना है मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने आपको पूछा गया है कि गिरनार पहाड़ियाँ कहाँ पे स्थित है? तो मेरे साथियों मैं आप सभी प्यारे साथियों को बता देता हूँ कि जो गिरनार, गिर यानी गुजरात, मेरे साथियों गुजरात आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कभी गलत नहीं होगा। अगला सवाल आपके सामने देखेगा, यहाँ पे बहुत प्यारे साथी कंफ्यूज हो रहे होंगे, लेकिन मैं उनका पूरा पूरा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा दोस्तों, ठीक है। हाँ तो दोस्तों सवाल यह है अगला कि गारो, खासी व जयंतिया की जो पहाड़ियां है वो किस राज्य में है मेरे साथियों? तो मैं आपको पहले भी बता रहा था, अब भी बता रहा हूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका मेघालय हो जाएगा दोस्तों। मेघालय आपको याद रखना है, ठीक है। अगला सवाल आपके सामने मेरे साथियों, आप सभी को बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो मेरे साथियों ये क्वेश्चन तो कोई भी गलत नहीं करने वाला, क्योंकि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका अनाईमुदी, अनाईमुदी आपका राइट आंसर हो जाएगा मेरे साथियों। अगला सवाल इससे भी बेहतरीन है और मैं उम्मीद करूंगा मेरे साथियों कि आप सभी इसका बेहतरीन रिप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। तो एक मिनट, आपको विजिबल हो रहा है क्वेश्चन, एक मिनट मैं चेक कर लेता हूं दोस्तों। हाँ जी, आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि भारत एवं म्यांमार की सीमा निर्धारण करने वाली जो पर्वत श्रेणी है मेरे साथियों वो आपकी कौन सी हो जाएगी? तो आपको याद रखना है खासी, पटकोई तथा आपका अराकान योमा आपकी करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों क्वेश्चन ये है आपके सामने कि निम्नलिखित पर विचार करना है, महादेव की पहाड़ियां, सह्याद्री, सतपुड़ा। तो दोस्तों उत्तर से दक्षिण का क्रम आपको बताना है। तो देखिएगा मैं आपको बता देता हूं, कोई बात नहीं मेरे साथियों, यहाँ पे क्रम कुछ इस प्रकार होगा। तो देखिएगा पहले तो मैं बताना चाहूँगा, पहला महादेव की पहाड़ी आएगी, महादेव की पहाड़ियाँ, ठीक है। तो ये बी वाला ऑप्शन कट जाएगा, डी वाला ऑप्शन कट जाएगा, मैं काट देता हूं अभी। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक एक आगे आ रहा है, ये करने का बिल्कुल सटीक तरीका है। अब मैं देखूँ तो यहाँ पे मेरे को लग रहा है कि भाई सतपुड़ा पहाड़ियाँ पहली है, तो बिल्कुल मेरे भाई यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा और ऑप्शन ए भी आपका कट जाएगा। अगला सवाल आपके सामने पूछा गया है कि छोटा नागपुर का पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है मेरे साथियों? तो दोस्तों देखिएगा इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आप सभी को बताना है क्या होने वाला है।
तो I hope आप सभी ने सोच लिया होगा। तो आपका क्या हो जाएगा? पारसनाथ। क्या हो जाएगा दोस्तों? पारसनाथ आपको याद रखना है, पूछा जाता है। दोस्तों इससे भी बेहतरीन सवाल आपके सामने है। आप सभी प्यारे साथियों को बताना है कि धूपगढ़ जो चोटी है दोस्तों वो कहाँ पे स्थित है। काफी प्यारा सवाल है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ सतपुड़ा रेंज में। कहाँ पे है? सतपुड़ा रेंज में धूपगढ़ जो चोटी है दोस्तों वो आपकी लोकेटेड है, स्थित है मेरे साथियों। अगला अगला सवाल आपके सामने, अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? लो भाई, सबसे इजी सवाल, कौन सा? सबसे इजी सवाल दोस्तों, अरावली पर्वतमाला किस राज्य में है? तो वो अपने राजस्थान में है दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने, आपको बताना है कि नंदा देवी शिखर स्थित है दोस्तों, कहाँ पे, कौन से राज्य में है? तो यह तो उत्तराखंड हो जाएगा मेरे साथियों, बिल्कुल सभी आंसर बता देंगे। अगला सवाल आपके सामने आपको बताना है कि हिमालय की ऊंची चोटी कंचनजंगा कहाँ पे स्थित है मेरे साथियों? तो ये भी आपका बिल्कुल आसान सा सवाल है मेरे साथियों, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था, आपका सिक्किम, ओके, सिक्किम में स्थित है दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने काफी प्यारा सवाल है, यहाँ पे बोला गया कि केटू के बाद भारत में निम्नलिखित में से कौन सी द्वितीय सर्वोच्च चोटी है मेरे साथियों? कंचनजंगा। कंचनजंगा द्वितीय सबसे ऊंची चोटी है दोस्तों, जो कि मोस्टली आपको एग्जाम्स में देखने को मिलती है। अगला सवाल आपके सामने दोस्तों, आप सभी प्यारे साथियों को आंसर करना होगा कि हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है मेरे साथियों वो लगभग कितनी है? तो मेरे साथियों 8848 मीटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने कि कोड़ा ई कनाल किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है मेरे साथियों? ये आपका काफी प्यारा सवाल है, लेकिन मैं बता देता हूं पालनी। पालनी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिख लीजिएगा दोस्तों। अगला सवाल आपके सामने कि यहाँ पे पूछा गया कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला स्थित है मेरे साथियों? तो देखिएगा सबरीमाला की मैं बात करूं तो कौन नहीं जानता दोस्तों, केरल में है। कहां पे है? केरल आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत कौन सा है? तो मेरे साथियों ये क्वेश्चन भी काफी प्यारा सवाल है, मैं आपको बता देता हूं अरावली। दोस्तों अरावली जो है दोस्तों वो उत्तरी पश्चिम में स्थित पर्वत है। अगला सवाल आपके सामने, सह्याद्री क्षेत्र के नाम से निम्नलिखित में से किसको जाना जाता है? तो मेरे साथियों ये भी आपका काफी प्यारा सवाल है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा वो आपका पश्चिमी घाट हो जाएगा, कभी गलत नहीं होगा। दोस्तों अगला सवाल आपके सामने कि गुरु शिखर किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों आपका राजस्थान करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितनी ऊंचाई है? 1722 मीटर। अगला, सेवराई की पहाड़ियां कहां पे लोकेटेड है? मेरे दोस्तों ये भी काफी प्यारा सवाल है, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर आपका तमिलनाडु हो जाएगा। कौन सा? तमिलनाडु। दोस्तों याद रखना है, तमिलनाडु में एक पर्वत और आपको याद आ रहा होगा, दोड़ा बेटा ऐसा कुछ करके है ना दोस्तों। हाँ, अगला सवाल आपके सामने, आप सभी प्यारे साथियों को एक बार बताना है कि जहां पूर्वी घाट पूर्व पश्चिमी घाट मिलते हैं वहां निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां स्थित है मेरे साथियों? तो दोस्तों ये क्वेश्चन तो आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए, यानी कि नीलगिरी की पहाड़ियां आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों एग्जाम में टपकने वाला सवाल है कि नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य जो स्थित पर्वत है वो यहाँ पे पूछा गया है कौन सा है दोस्तों? सतपुड़ा पर्वत। कौन सा हो जाएगा? सतपुड़ा पर्वत आपको याद रखना है। अगला सवाल आपके सामने कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे अधिक ऊंचाई वाली जो चोटी है दोस्तों वो आपकी कौन सी पिक हो जाएगी? सैंडल पिक आपको याद रखना है। ओके, अगला सवाल दोस्तों आपको याद रखना है, टेन डिग्री चैनल भी वहीं पे है। कौन से पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है? मेरे साथियों इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी बता देंगे कि अरावली पर्वत दोस्तों, जो कि राजस्थान में है मेरे साथियों। अगला सवाल आपके सामने कि भाई हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है मेरे साथियों? तो दोस्तों आपको याद रखना है नामचा बरवा। नामचा बरवा दोस्तों हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है। अगला सवाल आपके सामने हंड्रेड परसेंट एग्जाम में टपकेगा दोस्तों, ये आपको बताना है कि हिमालय पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है। देखते ही आंसर कर देंगे उत्तर प्रदेश दोस्तों, यूपी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। I hope आपको सेशन काफी ज्यादा अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों एक ही वीडियो में आपके जितने भी पर्वत आते हैं भारत में सबका निपटारा हो चुका है। और दोस्तों अगली बार जो वीडियो आएगा उसमें मैं विश्व के जितने भी पर्वत है उन सबका निपटारा करने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और शेयर जरूर करना। और जो भी आपके प्यारे साथी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, बैंक हो, पुलिस हो, स्टेट पीएससी हो, उन सबको भी आप सेंड कर सकते हो दोस्तों। और दोस्तों मैं ऑफलाइन इसलिए बना रहा हूं क्योंकि यहाँ पे मैं मात्र कुछ ही मिनट में, मतलब मात्र में आपको ओनली ऑन 33 मिनट में पूरे जितने भी पर्वत है वो करा चुका हूं। यदि यही क्लास आपकी लाइव रहती तो वहां पे मैं बहुत कम चीजें करा पाता, यानी कि ओनली मैं 50 60 40 50 क्वेश्चन भी मैं पूरे नहीं करा पाता। इसलिए मैंने इस तरीके से क्लास ली है ताकि आपका टाइम भी बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सीखें। तो thank you so much साथियों। और अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लेवे, आपको ऐसे ही वीडियो मिलती रहेगी। तो जय हिंद साथियों। ओके, तो अपने माता पिता का आदर करते रहे और अपने देश के किसानों और दोस्तों सैनिकों का सम्मान करें। Thank you so much, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।